स्वागत है आप सभी का Fact India Sports के इस वीडियो में और मैं हूं आपके साथ divyanshu jaiswal। australia और भारत के बीच जो वर्ल्ड कप फाइनल खेला गया, जहां पर australia ने छह विकेट से टीम इंडिया को मात दी और छठवां वर्ल्ड कप टाइटल जीता। ये सब खुशी का माहौल था, स्पेशली अगर australia की बात करें, उनके सारे क्रिकेटर्स, सपोर्ट स्टाफ, जो भी australia का जो भी इंसान भारत में उस दिन आया होगा 19 तारीख को, वो लकी था, वो खुश था, बहुत ज़्यादा खुश था और पूरा australia देश खुशी मना रहा था। भारत में गम मनाया जा रहा था, भारत में भारत के लोग उस गम में डूबे हुए थे कि भाई एक बार फिर से हार गए। बट एक चीज मुझे समझ नहीं आती, हर बार, ये हर बार होता है, टीम इंडिया चाहे बायलैटरल मैच हारे, चाहे वो आ, कोई एक वर्ल्ड कप का इवेंट हारे या वर्ल्ड कप के मैच हारे या कुछ भी, मतलब क्रिकेट में कुछ भी हम हारे, हम किसी के खिलाड़ी की पर्सनल लाइफ पर क्यों अटैक करते हैं? चाहे वो भारत के क्रिकेटर्स हों या फिर कोई विदेशी क्रिकेटर्स हों, australia हो, इंग्लैंड हो, साउथ अफ्रीका हो, कोई भी, कोई भी हो। हमारा लेवल इतना क्यों गिर जाता है कि हम किसी की पर्सनल लाइफ पर अटैक करने लगते हैं? 2015 वर्ल्ड कप हारे, 2019 वर्ल्ड कप हारे, कोई विराट को ब्लेम कर रहा है, कोई धोनी को ब्लेम कर रहा है, वो खिलाड़ियों तक चीजें सीमित रखनी चाहिए। बट जब आप उनकी पत्नियां या उनके बच्चे या उनकी फैमिली को अगर आप बीच में लाते हो तो शायद आप फैंस नहीं हो, फिर आप फैंस हो ही नहीं, फिर आप वो आ, क्या कह सकते हैं उसको, आ, समाज के वो हानिकारक तत्व हो या समाज के वो हानिकारक लोग हो या वो जहरीले लोग हो जो समाज को गंदा कर रहे हैं। वो कहता है ना, वो एक मछली पूरे तालाब को गंदा करती है, है ना, वो चीज हो आप। क्योंकि मैं जिस खिलाड़ी की बात कर रहा हूं, Travis head, चैंपियन प्लेयर है भाई, नो डाउट। उन्होंने वर्ल्ड कप फाइनल में इतनी शानदार पारी खेली, डब्ल्यूटीसी फाइनल में शानदार पारी खेली, उनकी वजह से भारत हारा है, उनकी वजह से 140-150 करोड़ लोगों की उम्मीदें, वो आंसू आए हैं, उनका कारण है Travis head. बट उन्होंने अपना काम किया, उनका काम था, उनकी ड्यूटी थी वो australia के लिए खेलना और अच्छा खेलना ताकि अपनी टीम को जिताए, उसमें कोई दिक्कत नहीं। आप खिलाड़ी को आप आ, ये कह सकते हो यार ये इस बंदे ने हमारा जो है हमारी खुशी छीन ली, ये कह सकते हो। बट क्या आप उनकी पत्नी को, क्या आप उनकी बेटी को ये कहोगे कि भाई मैं आपका रेप कर दूंगा? क्या आप उनका आ, सोशल मीडिया पर उनके कमेंट्स में जाकर क्या आप उनसे ये पूछोगे कि आपका रेट क्या है, आप किस तरह से आप उनकी वाइफ पर, आप उनकी एक साल की बच्ची को टारगेट कर रहे हो? मतलब शर्मनाक है ये चीज, शर्मसार है ये चीज। भारतीय फैंस वो अपने आप को फैंस कहते हैं, भाई आप फैंस हो ही नहीं, आप वो इंसान हो जिनको भारत में रहने का हक नहीं है। इनफैक्ट भारत में क्या किसी देश में रहने का हक नहीं है। Travis head की वाइफ जेसिका डेविस, Travis head की वो पारी के बाद, वर्ल्ड कप जीतने के बाद, अगर आप कमेंट सेक्शन में जाएंगे Travis head की सोशल मीडिया पोस्ट पे या उनकी वाइफ की सोशल मीडिया पोस्ट पे, वहां पर आपको कमेंट्स में जहरीले लोग मिलेंगे जिन्होंने Travis head की पत्नी को, उनकी डॉटर, उनकी बेटी को, एक साल की बेटी को रेप की धमकियां दी हैं, उनके बारे में अनाप शनाप बका, उन्हें गालियां दी हैं और Travis head को भी गालियां दी हैं, प्लस उनकी फैमिली को गाली दी है। तो भाई ये कौन है, ये कौन है ये लोग, ये कहां से आते हैं, ये क्यों अपने आप को फैंस कहते हैं? ये फैंस है ही नहीं भाई। और इन कुछ जरा से लोगों की वजह से, टुच्चे लोगों की वजह से पूरे भारत के जो जनता है ना, पूरे भारत के जो दर्शक थे, जो एक लाख बत्तीस हजार लोग वहां पर बैठे हुए थे, जिसमें 95% से ज्यादा लोग इंडियंस थे जो सपोर्ट कर रहे थे, उनका सिर शर्म से झुक गया है इन कुछ लोगों की वजह से, जो कुछ आ, अपने आप को बस लाइमलाइट में लाने के लिए या पता नहीं क्या इनकी मानसिकता क्या है। दरअसल मेरा एक दोस्त है, वो कहता है कि भाई छोटी सोच और पैर की मोच कभी इंसान को आगे नहीं बढ़ने देती, और ये वही लोग हैं जिनकी सोच इतनी घटिया, इतनी छोटी है कि भाई शर्म आ जाए कि ये हमारे देश में ऐसे लोग। तो ये सोशल मीडिया पर वायरल हुआ कमेंट्स के स्क्रीनशॉट्स कि भाई Travis head की वाइफ को, उनकी बेटी को धमकियां मिल रही हैं, रेप की धमकी मिल रही है, उनके साथ गलत करने की लोग सोच रहे हैं कि भाई ऐसा कर दूंगा मैं, वैसा कर दूंगा। कमेंट सेक्शन अगर आप देखो भरा पड़ा है भाई, भरा पड़ा है, लोग भड़ास निकाल रहे हैं Travis head पर, उनसे ज्यादा उनकी वाइफ और उनकी डॉटर को। तो हद हो गई। तो हमने सोचा कि क्यों ना इस पर वीडियो बनाया जाए, और गुजारिश है उन लोगों से, अगर आप देख रहे हैं वो वीडियो की, अगर आप उनमें से वो लोग हैं जिन्होंने वो कमेंट किए हैं, अगर आप उनमें से हैं तो प्लीज़ प्लीज़ भाई, इंसानियत के लिए आप थोड़ा सा अपने आप को एटलीस्ट सोच लीजिए कि आप क्या कर रहे हो। क्या आप ये कमेंट करने के बाद क्या अपने आप को इंसान समझते हो या हैवान हो आप, पता नहीं भाई। बट प्लीज़ जो भी लोग हैं, अगर वो वीडियो देख रहे हैं, सुन रहे हैं, तो आप लोगों से गुजारिश है कि भाई कृपया करके ये चीज़ें करना बंद करें। खेल को खेल तक रहने दें, उसको दिमाग पर इतना हावी ना होने दें कि आप किसी को नुकसान पहुंचाओ। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, और थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए, और पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा, पहुंचाइएगा उन लोगों तक जिन लोगों की सोच शायद ये है। बाकी थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।